हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा Digoxin test kya hota hai, Digoxin test कब करवाया जाता है, Digoxin test की Normal Range क्या होती है, Degoxin test kaise hota hai, Digoxin test की कीमत क्या होती है, पूरी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, Degoxin test kya hota hai। Digoxin test एक ब्लड टेस्ट है जो कि Digoxin के लेवल को मापता है और खून में इसके पदार्थों को metabolites के टूटने की जांच करने के लिए किया जाता है। चूँकि इस ड्रग की अत्यधिक मात्रा शरीर के लिए हानिकारक होती है, इसीलिए ये दवा देने के बाद इस टेस्ट को नियमित अंतराल में किया जाता है। ऐसा इस ड्रग की खुराक पर नज़र रखने और heart failure व arrhythmia से पीड़ित लोगों में इसके विषाक्त प्रभावों को होने से बचाने के लिए किया जाता है। नंबर टू, Degoxin test कब करवाया जाता है? ये टेस्ट Digoxin दवा की खुराक को व्यक्ति की उम्र, बीमारी की गंभीरता और व्यक्ति की स्वास्थ्य स्थिति के अनुसार निश्चित करने के लिए किया जाता है ताकि दवा के परिणाम अपेक्षा के अनुसार आएं। इस प्रक्रिया को therapeutic drug monitoring यानी TDM कहते हैं। Digoxin के TDM से ये पता लगाने में भी मदद मिलती है कि व्यक्ति किसी अन्य स्वास्थ्य स्थिति से ग्रस्त है या ऐसी दवाएं ले रहा है जिनके कारण Digoxin के लेवल बढ़ रहे हैं। बढ़ती उम्र, कम वजन, अधिक कैल्शियम, खून में पोटेशियम व मैग्नीशियम के कम लेवल और किडनी रोगों आदि स्थितियों में Digoxin की विषाक्तता होने का अधिक खतरा होता है। इसके लक्षण कुछ इस प्रकार हैं, जैसे जी मिचलाना, भूख कम लगना, दस्त, उल्टी, उलझन के साथ साथ चक्कर आना, दिखाई देने में तकलीफ, धुंधला दिखना, आंखों के सामने चीज़ों के चारों ओर पीले या हरे रंग दिखाई देना। किडनी के विकार, उच्च कैल्शियम और खून में पोटेशियम और मैग्नीशियम के कम लेवल एक्यूट Digoxin toxicity के खतरे को बढ़ा देती है। नंबर थ्री, Degoxin test की Normal Range क्या होती है? Degoxin test की Normal Range 0.5 से 2.0 नैनोग्राम पर मिलीलीटर के बीच में होती है। हर लैब की रेफरेंस रेंज अलग-अलग हो सकती है, इसलिए रिपोर्ट का रिजल्ट जानने के लिए डॉक्टर से संपर्क करें। नंबर फोर, Degoxin test kaise hota hai। Digoxin test के लिए नॉर्मली ब्लड सैंपल की आवश्यकता होती है जो पेशेंट के वेन से लिया जाता है। इस टेस्ट को करवाने के लिए किसी खास प्रिपरेशन की आवश्यकता नहीं होती है। ये टेस्ट आप अपनी सुविधा के अनुसार कभी भी करवा सकते हैं। नंबर फाइव, Degoxin test का प्राइस क्या होता है? Digoxin test का प्राइस वन थाउजेंड रुपीज़ से ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ के बीच में हो सकता है। सो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching this video.